शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की सौ साल की जिंदगी से बेहतर है। दोस्तों, आप लोगों ने ये डायलॉग तो जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि ये दिल को दहला देने वाली डायलॉग इस दुनिया में सबसे पहले किसने बोली थी? तो दोस्तों, ये अल्फाज यानी ये मुहावरा है शेर मैसूर टीपू सुल्तान की बात है। अठारहवीं शताब्दी के लास्ट चरण में हैदर अली के मौत के बाद टीपू सुल्तान का ताजपोशी मैसूर की एक अहम घटना है। टीपू के पिता हैदर अली के बाद सत्रह सौ बयासी में टीपू सुल्तान मैसूर की गद्दी पर बैठे। अपने पिता की तरह ही वह भी अत्यधिक महत्वाकांक्षी, कुशल सेनापति और चतुर कूटनीतिज्ञ थे। यही वजह थी कि अंग्रेज उनसे बहुत खौफ खाते थे। अंग्रेजों को टीपू सुल्तान का इस कदर खौफ था कि उनको टीपू सुल्तान की सूरत में अंग्रेजों को नेपोलियन की तस्वीर दिखाई पड़ती थी। दोस्तों, उस वक्त का हिंदुस्तान में वो अकेला मात्र एक ऐसा शेर था, बाकी बहुत से अंग्रेजों के चाटुकार बने बैठे थे। आज वही लोग टीपू को बुरा और गलत बताते हैं। दोस्तों, टीपू सुल्तान जो इस देश यानी हिंदुस्तान के लिए और इस देश और अपने राज्य में बसने वाले तमाम लोगों के लिए अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते रहे और इस देश के लोगों को बचाने की खातिर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते लड़ते शहीद हो गए और अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए शहीद होने वाले पहले भारतीय सिपहसालार भी रहे। जी हाँ दोस्तों, वही टीपू सुल्तान की जिसको शहीद करने के बाद अंग्रेजों के जनरल ने कहा था कि आज से ये हिंदुस्तान हमारा हुआ। दोस्तों, टीपू सुल्तान जब तक जिंदा रहे तब तक अपने देश हिंदुस्तान और अंग्रेजों के बीच शीशा पिलाई दीवार बनकर खड़े रहे, लेकिन जिस दिन अंग्रेज टीपू सुल्तान के महल में ही रहने वाले गद्दारों की मदद से टीपू सुल्तान को शहीद करने में कामयाब हो गए थे, उसी दिन से धीरे धीरे पूरे हिंदुस्तान पर अंग्रेजों का कब्जा होना शुरू हो गया था और फिर एक दिन वो भी आया था कि पूरे भारत पर अंग्रेजों का कब्जा था। दोस्तों, वो बात अलग है कि जिस शख्स ने हमारे लिए और हमारे देश के लिए इतनी कुर्बानियां दी, आज उसी इंसान के इतिहास को हमारी ही ऐतिहासिक किताबों से मिटाया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, हिस्ट्री को बदलने वाले लोग ये नहीं जानते कि हिस्ट्री कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिनको लिखा जाए, क्योंकि लिखने वाली चीज़ को मिटाया भी जा सकता है, बल्कि इतिहास लिखा नहीं जाता, बनाया जाता है और इतिहास बनाते भी वही लोग हैं जो बनाने के लायक होते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर टीपू सुल्तान कौन थे, उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी कैसी गुजारी और आखिर किस तरह उन्होंने हमारे देश यानी हिंदुस्तान को अंग्रेजों से बचा कर रखा था। टीपू सुल्तान को लेकर आप तमाम लोगों के दिमाग में अभी तक जितने भी सवाल हैं, मैं उम्मीद करता हूं आज की इस वीडियो को देखने के बाद सारे के सारे सवाल हल हो जाएंगे। तो दोस्तों, मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे वीडियो को हमेशा की तरह लाइक कर दें ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस का सिलसिला हम जारी रख सकें। तो दोस्तों, टीपू सुल्तान सल्तनत ए मैसूर के सुल्तान यानी हैदर अली के सबसे बड़े बेटे थे। टीपू सुल्तान की मां का नाम फ़खरुनिशा था। जिस वक्त टीपू सुल्तान अपना बचपन गुजार रहे थे, ये वो दौर था कि जब अंग्रेज हिंदुस्तान में अपने कदम जमाने की भरपूर कोशिश कर रहे थे, तब टीपू सुल्तान के वालिद ने टीपू सुल्तान की परवरिश का बहुत अच्छा इंतजाम किया था।
उनकी तालीम के लिए बड़े दूर दूर से आलिम या यूं कहे टीचर्स को बुलाया गया था। कहा जाता है कि टीपू सुल्तान एक बाअमल आलिम बने ही तो थे, साथ ही में उन्हें अरबी, फारसी, इंग्लिश, फ्रांसीसी, उर्दू, तमिल जैसी तमाम जबानों पर बहुत ही ज़बरदस्त महारत हासिल थी। इसके साथ साथ वो बचपन से ही घुड़सवारी, तीरंदाजी, तलवारबाजी और नेजाबाजी जैसी चीज़ों में भी बड़े माहिर थे। इतने माहिर थे कि उनके सामने कोई भी टिक नहीं पाता था। जब साल सत्रह सौ उनहत्तर में अंग्रेजों ने एक ऐसी बंदरगाह पर कब्जा कर लिया जो टीपू सुल्तान की सल्तनत में आती थी। वक्ती तौर पर तो टीपू सुल्तान ने उस जगह से अपना कंट्रोल खो दिया, लेकिन टीपू सुल्तान इस हादसे की वजह से सुकून से नहीं बैठ सके और वह जोर से खड़े हुए और उन्होंने अपने वालिद यानी हैदर अली के साथ मिलकर अंग्रेजों से बदला लेने की ठान ली और इस तरह सेकंड एंग्लो मैसूर शुरू हुई, जिसमें टीपू सुल्तान ने अपने वालिद हैदर अली के साथ मिलकर अंग्रेजों को धूल चटा दी। लेकिन कई साल यानी सत्रह सौ अस्सी में अंग्रेजों ने एक बार फिर से जंग छेड़ दी, लेकिन इस बार भी टीपू सुल्तान हैदर अली यानी अपने वालिद के साथ नब्बे हजार का लश्कर लेकर बेंगलोर पहुंचे और इस जंग में भी टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों को धूल चटा दी और ये अंग्रेजों की इतनी बड़ी और भयानक हार थी कि इस हार का असर ब्रिटेन तक पहुंचा और ब्रिटेन के लोगों ने भी मातम मनाया। लेकिन दो साल के बाद सात दिसंबर सत्रह सौ बयासी को टीपू सुल्तान के वालिद यानी हैदर अली का इंतकाल हो गया। जिस वक्त हैदर अली का इंतकाल हुआ उस वक्त टीपू सुल्तान की उम्र सिर्फ बाईस साल थी, यानी बाईस साल की उम्र में ही टीपू सुल्तान के सर पर मैसूर की सल्तनत का बोझ आ चुका था। टीपू सुल्तान जब इतनी कम उम्र में ही मैसूर के तख्त पर बैठे तो उन्हें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा और इन तमाम चीज़ों में सबसे बड़ी परेशानी अंग्रेज थे। अंग्रेज बार बार लाख कोशिश करते लेकिन वो टीपू सुल्तान को नहीं हरा पाते थे। टीपू सुल्तान की होशियारी और बहादुरी के सामने अंग्रेजों की तमाम साजिशें नाकाम हो जाया करती थी। लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया कि जब अंग्रेजों को टीपू सुल्तान से मुआहिदा यानी समझौता करना पड़ा और इस समझौते में टीपू सुल्तान ने जो शराइत रखे उन तमाम शराइत को अंग्रेजों को मानना पड़ा और ये इतिहास का पहला और आखिरी मौका था कि जब कोई हिंदुस्तानी अंग्रेजों पर इतना भारी पड़ा था। तो दोस्तों, टीपू सुल्तान ने हिंदुस्तान के लिए वो किया जो आज तक कोई भी नहीं कर पाया है। टीपू सुल्तान की सल्तनत की जो जलसेना थी यानी पानी वाली फौज, वो उस दौर में दुनिया की सबसे ताकतवर फौज थी। लेकिन दोस्तों, इतना ही नहीं, टीपू सुल्तान ने दुनिया को वो टेक्नोलॉजी या उस हथियार से रूबरू करवाया जिसके दम पर आज कई देश सुपर पावर बने बैठे हैं। जी हाँ दोस्तों, हिंदुस्तान का शेर टीपू सुल्तान को ही इस दुनिया का सबसे पहला मिसाइल मैन माना जाता है। दोस्तों, भारत के लिए परमाणु बम और कई मिसाइल का आविष्कार करने वाले doctor A P J Abdul Kalam के मुताबिक टीपू सुल्तान ही दुनिया का वो पहला इंसान थे जिसने रॉकेट टेक्नोलॉजी पर काम किया और टीपू सुल्तान की टेक्नोलॉजी के जरिए से ही इस दुनिया में रॉकेट को बनाना सीखा था। अंग्रेजों ने बाद में जितने भी रॉकेट्स बनाए ये वो तमाम टीपू सुल्तान की टेक्नोलॉजी के जरिए से ही बनाए थे, क्योंकि टीपू सुल्तान को शहीद करने के बाद उनकी तमाम टेक्नोलॉजी को अंग्रेज अपने साथ हिंदुस्तान से लंदन ले गए थे।
टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के खिलाफ जंग करने के लिए न सिर्फ सिर्फ रॉकेट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया बल्कि जंग करने के नए नए तरीके भी खोजे थे। टीपू सुल्तान ने जंग करने के तरीके पर एक किताब भी लिखी थी जिसका नाम था फतह उल मुजाहिदीन। दोस्तों, भारत की पहली किताब थी जो जंग के तरीकों को सिखाने के मकसद से लिखी गई थी। टीपू सुल्तान ने अपनी सल्तनत में अपने नाम के सिक्के शुरू करवाए थे। दोस्तों, तुर्की में मौजूद सल्तनत उस्मानिया जैसी बड़ी सल्तनत टीपू सुल्तान को बहुत अहमियत दिया करती थी। टीपू सुल्तान को अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए जब सिपाहियों की जब जरूरत पड़ी तो टीपू सुल्तान ने सल्तनत उस्मानिया से मदद की गुजारिश की थी, जिसके बदले में उस दौर के सल्तनत उस्मानिया के बादशाह सलीम तृतीय ने टीपू सुल्तान की भरपूर मदद की थी। कहा जाता है कि जब अंग्रेजों को पूरी तरीके से इस बात का यकीन हो गया था कि हम टीपू सुल्तान का मुकाबला खुले मैदान में नहीं कर सकते हैं, तो उन लोगों ने दूसरा तरीका अपनाया और अंग्रेजों ने पैसों का लालच देकर हिंदुस्तान में रहने वाले लोगों में ही गद्दारों को ढूंढना शुरू कर दिया और बदकिस्मती से उन्हें कुछ ऐसे गद्दार मिल भी गए। टीपू सुल्तान के महल में ही रहने वाला टीपू सुल्तान का एक बहुत ही करीबी जिसका नाम मीर सादिक था, उसने भी लालच में आकर अंग्रेजों से हाथ मिला लिया और साथ ही साथ उस वक्त के हैदराबाद के निजाम और मराठा ने भी टीपू सुल्तान के खिलाफ अंग्रेजों की फौज के साथ हाथ मिला लिया। इन गद्दारों की गद्दारी का नतीजा ये हुआ कि इन तीनों फौजों ने मिलकर, यानी अंग्रेजों की फौज ने, हैदराबाद के निजाम की फौज ने और मराठों की फौज ने मिलकर टीपू सुल्तान के ऊपर एक साथ हमला किया और वहीं दूसरी तरफ टीपू सुल्तान के ही महल में जो गद्दार मौजूद था यानी मीर सादिक, उसने भी इनकी अंदरूनी तौर पर बहुत ज्यादा मदद की। कहा जाता है कि जब टीपू सुल्तान को इस बड़े हमले की खबर दी गई तो उस वक्त टीपू सुल्तान खाना खा रहे थे। इस हमले की खबर सुनते ही टीपू सुल्तान खाना छोड़कर फौरन खड़े हुए। तभी उनके कुछ वफादार सिपाहियों ने टीपू सुल्तान को ये मशवरा दिया, सुल्तान, इस वक्त हमारे पास मुट्ठी भर ही फौज मौजूद है, बेहतर यही होगा कि आप इस महल की खुफिया रास्तों से बाहर निकल जाएं और अपनी जान बचा लें और यहाँ के तमाम हालात से हम खुद निपट लेंगे। लेकिन दोस्तों, टीपू सुल्तान ने अपने उन वफादार सिपाहियों से ये ऐतिहासिक अल्फाज कहे थे कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की सौ साल की जिंदगी से बेहतर है और अपने चंद वफादार सिपाहियों के साथ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते लड़ते चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को इस मर्दे मुजाहिद यानी टीपू सुल्तान ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया और इस तरह टीपू सुल्तान अंग्रेजों के खिलाफ शेरों की तरह लड़ते हुए शहीद होने वाले हिंदुस्तान के पहले शासक बने। दोस्तों, टीपू सुल्तान से अंग्रेज इस कदर डरते थे जो इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि जब टीपू सुल्तान शहीद हो गए थे उसके बाद भी अंग्रेजों के अंदर काफी वक्त तक ये जुर्रत नहीं थी कि वो टीपू सुल्तान की लाश के पास भी जा सके। साथ ही साथ आपको बता दें कि टीपू सुल्तान के शहीद होने के बाद अंग्रेजों के जनरल ने यह बात कही थी, आज से हिंदुस्तान हमारा हुआ, यानी अब हमें हिंदुस्तान पर कब्जा करने से कोई भी नहीं रोक सकता। टीपू सुल्तान के मरने के बाद लंदन में जश्न मनाया गया था। दोस्तों, वैसे तो टीपू सुल्तान को हिंदुस्तान में रहने वाला हर इंसान फ्रीडम फाइटर मानता है और उन्होंने जो हमारे लिए कुर्बानियां दी उस पर उनका शुक्रगुजार भी होता है, लेकिन पिछले कुछ सालों से नफरत की राजनीति का असर टीपू सुल्तान पर भी पड़ा है।
जिसका सबूत अभी कुछ समय पहले की है, जहां कर्नाटक की गवर्नमेंट ने ये फैसला लिया है, ये कर्नाटक के स्कूल की हिस्ट्री की जो बुक है उससे टीपू सुल्तान का चैप्टर निकाला जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल हम अपने वीडियो का यहीं पर अंत करते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और तमाम लोगों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं आपसे एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, खुदा हाफिज।